This video is sponsored by V-Guard.
अनंत जी, क्योंकि लगातार हम देख रहे हैं देश की सियासत को लेकर, क्या देश के लोग चुनावों के मुद्दे तय करेंगे या देश की सियासी पार्टियां तय करेंगी? क्योंकि जैसे ही चुनाव आते हैं इस देश का आम नागरिक हिंदू हो जाता है, फिर वो मुसलमान हो जाता है, फिर थोड़े दिनों बाद वो ओ बी सी हो जाता है, दलित हो जाता है, सवर्ण हो जाता है। देश की आजादी को छिहत्तर साल हो गए हैं, आज भी हम धर्म, जाति और फ्री की पॉलिटिक्स से आगे नहीं निकल पाए। कौन जिम्मेदार?
रवि जी, बहुत धैर्य की परीक्षा ली आपने आज, और मुझे चालीस मिनट तक मैं लगातार इन विद्वान राजनेताओं को सुनता रहा, उनके वक्तव्यों को, और बहुत बहुत कम लोगों ने टॉपिक पे बोला।
शुक्रिया, शुक्रिया सर।
ये देख के मुझे हैरानी हुई कि इनको टॉपिक पे बात करनी चाहिए थी। रेवड़ी पॉलिटिक्स पर आपने बात आरंभ किया था, कहाँ नीतीश कुमार से भटकते हुए कहाँ कहाँ बात गई, लेकिन
Rahul, Rahul.
तन के साथ मन को जगाओ वी गार्ड वाटर हीटर्स के संग। We guard.
रेवड़ी कल्चर की बात अभी लोग कह रहे हैं कि रेवड़ी कल्चर अभी रिसेंट फेनोमेना है। मैं आपको याद दिलाऊं कि के कामराज जब तमिलनाडु के मुख्यमंत्री थे उन्नीस सौ छप्पन में, तब उन्होंने मिड डे मील की शुरुआत की थी। तो जो ये freebies और subsidy का मामला है, ये दोनों को गंभीरता से और थोड़ा सा बहुत महीन रेखा है दोनों के बीच में, इसको समझना चाहिए। आजादी के बाद हमारा देश वेलफेयर स्टेट था, और जब हम एक खास मुकाम तक पहुंच गए उसके बाद हमें उन चीजों को कम करने का प्रयास करना चाहिए था, लेकिन उनको कम करने के बजाय अनरेगुलेटेड subsidy और इरेशनल जो ये freebies हैं, ये हमने देना आरंभ कर दिया just to lure the voters. तो जो हम हम हमारे राजनेता ये जानते हैं कि इस देश में अब भी जो शिक्षा का स्तर है वो उतना नहीं है जिसमें लोग लॉन्ग टर्म सोच सकते हैं। जो आप जाति, धर्म और रेवड़ी की बात पूछ रहे थे, ये इससे ही जुड़ा हुआ मामला है। आप देखिए कि congress पार्टी आज aam aadmi party की जो नीतियां उसके पीछे चलती हुई नजर आ रही हैं। एक एक सौ अट्ठारह बीस साल की पार्टी, अभी अखिलेश यादव जी ने वहां मध्य प्रदेश में congress पार्टी के बारे में कैसी कैसी बातें कही, आप वो कि अस्सी साल का आदमी, उनसे भूल हो जाती है आदि आदि। तो खैर वो राजनीति में मैं नहीं जाऊंगा, मैं रेवड़ी कल्चर की बात कर रहा हूं। मैं रेवड़ी कल्चर को बहुत गंभीरता से समझना होगा और ये हमारे फिस्कल हेल्थ के लिए कंट्री के बहुत बुरा है।
वेलफेयर स्टेट में जो subsidy दी जाती है बिजली पर, बिजली फ्री करने की क्या आवश्यकता है मुझे आज तक समझ नहीं आई कि दो सौ बिजली माफ कर दो, पानी माफ कर दो। अरे किसी के जीवन स्तर को ऊंचा करने के लिए अगर कोई धन स्टेट की तरफ से खर्च किया जा रहा है, समाज का जो निचला तबका है जिसमें जीने जो जिसका जीवन स्तर बहुत नीचे है, जिसको कुछ लोग अंतिम पंक्ति के कहते हैं, कुछ लोग पिछड़े कहते हैं, कुछ लोग दलित कहते हैं, उनका जीवन स्तर अगर उठाने के लिए किसी प्रकार की कोई subsidy या किसी प्रकार की आर्थिक सहायता दी जाती है तो उसको हम वेलफेयर स्टेट के एक गुण के तौर पर देखते हैं। लेकिन ये क्या हुआ कि सारे लोगों को एक साथ दिया जा रहा था। आपको पता है कि छप्पन परसेंट subsidy रेलवे पे दी जा रही थी। दो हज़ार पंद्रह में narendra modi देश के पहले नेता थे, हो सकता है कुछ लोगों को इस पर आपत्ति हो, लेकिन उन्होंने subsidy छोड़ने की अपील की एल पी जी से और एक करोड़ से अधिक लोगों ने subsidy छोड़ी। उसकी देखा देखी फिर रेलवे ने अपने टिकट पर ये ऑप्शन देना शुरू किया। तो एक तरफ आप रेवड़ी दो, मतलब एक तरफ आप subsidy दो, रेवड़ी नहीं subsidy दो, और दूसरी तरफ उन लोगों से अपील भी करो कि जो क्षमता रखते हैं, क्योंकि संवैधानिक प्रावधान करके आप किसी से subsidy लेना और किसी को देना ये बड़ी जटिल प्रक्रिया है। बहुत विशाल देश है, एक सौ चालीस करोड़ का देश है। यहाँ तो राजीव गांधी ने ही कहा था, अभी अतुल जी बैठे हैं उनको याद होगा कि पचासी पैसा कहाँ गायब हो जाता है पता ही नहीं चलता। तो योजना पहले बनती है, उसके लूटने वाले बाद में बनती है, लूटने वाले पहले आ जाते हैं। तो इस प्रकार से अगर हम देखें तो रेवड़ी कल्चर जो शुरू हुआ और जिसका बहुत प्रभाव हाल के दिनों में देखने को मिल रहा है, ये देश की आर्थिक स्थिति के लिए अच्छी बात नहीं है। हम सब, मैं तो सब दलों से ये अपेक्षा करता हूं कि वो साथ बैठें और इस पर बैठकर विचार करें कि समाज के निचले स्तर के लोगों का जीवन स्तर उठाने के लिए अगर किसी प्रकार की आर्थिक मदद देने की आवश्यकता है तो वो देना चाहिए। लेकिन जिस प्रकार से कहीं टीवी दिया जा रहा है, कहीं सोने की चेन बच्चे के जन्म पे दिया जा रहा है, कहीं कलर टीवी बांटे जा रहे हैं, तो ये उचित बात नहीं है।
ठीक ठीक,
इससे राज्य की, आप, आप पंजाब की बात हो रही है या अभी राजस्थान की बात हो रही थी, इनके फिस्कल, इनके आर्थिक स्थिति है उसको देखिए,
ये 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 यही यही हम चर्चा इसी इसी बिल्कुल बिल्कुल अनंत जी, इसी इसी चर्चा में हम हम ये मैसेज देने की भी कोशिश कर रहे हैं कि राजनीति शास्त्र और अर्थशास्त्र ये दो अलग अलग चीजें हैं, दोनों एक साथ काम करते हैं। लेकिन राजनीति शास्त्र में ये बड़ी आसानी से कहा जा सकता है कि पांच हजार ले लो फ्री, इतने बिजली बिल माफ कर दो, ये किराया फ्री, वो किराया फ्री, लेकिन अर्थशास्त्र अर्थशास्त्र जो है वो ऐसे नहीं चलता है।
पर वो मिलता नहीं है। रवि जी, रवि जी ये
तो सवाल यह है कि ओ पी एस को लेकर आज बड़ा मुद्दा बना हुआ है, लेकिन यू पी ए की सरकार के टाइम इसे हटाने में यू पी ए सरकार का बहुत बड़ा रोल था। bjp लाई थी, हटाने का काम यू पी ए ने किया था, क्योंकि वो अर्थशास्त्र के लिहाज से ठीक नहीं है, लेकिन आज ठीक लग रही है। अतुल लोंडे पाटिल जी, ओ पी एस आपके जमाने में हटाई गई और आज आप कह रहे हैं कि भाई नहीं, ओ पी एस वापस आनी चाहिए।
देखिए रवि जी, ओ पी एस हमारे जमाने में नहीं हटाई गई थी, ओ पी एस अटल बिहारी वाजपेयी जी के जमाने में हटाई गई थी। एक एन पी एस को हमने एक मौका दिया और एन पी एस को मौका देने के बाद आज ये पता चल रहा है कि एन पी एस का फायदा जो है वो शेयर मार्केट में अलग अलग जहां लगा रहे उसको हो रहा है, लेकिन जिस जो आदमी बीस बीस पच्चीस पच्चीस तीस तीस पैंतीस पैंतीस साल सरकार में नौकरी में देता है उसके बुढ़ापे की, उसके पूरे परिवार की जो है वो चिंता नहीं हो सकती है। तो इसके पीछे एक सामाजिक शास्त्र भी है जो अर्थशास्त्र से मिलकर आता है। लेकिन rationalisation of subsidies, rationalisation of जो ये रेवड़ी वगैरह कह रहे थे ना, इसका इसका थिंकिंग बहुत हुआ था दो हज़ार चार से दो हज़ार चौदह तक, और उसी की निजाती के एक आधार कार्ड आया जो इन्होंने यू आई डी ए आई को आधार कार्ड बना दिया। डी बी टी जो था, डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर की जो बात थी, वो सारी बातें हैं, वो रैशनलाइजेशन ऑफ सब्सिडीज का जो है उसी की बात थी। फिर सही लोगों को मिलना चाहिए, जो लीकेजेस है वो लीकेजेस दूर करना चाहिए।
नहीं, देखिए अतुल जी, अतुल जी, अतुल जी जब ओपीसी जब अतुल जी जब ओ पी एस को हटाया गया था, ओ पी एस को हटाया गया था, तब यह कहा गया था कि देश के ऐसे कई राज्य हैं जिनका अस्सी फीसदी कमाई का हिस्सा सिर्फ और सिर्फ सैलरी और पेंशन में चला जा रहा है, सिर्फ दस से बीस फीसदी स्कूल बनाने, अस्पताल बनाने और सड़कें बनाने के लिए रह गया था।
इसलिए टेक्नोलॉजी का इन्फ्यूजन जो है वो पहले इनकम टैक्स डिपार्टमेंट में हुआ, फिर रेलवे। सुनिए ना, बात तो सुनिए रोहिणी रवि जी, बात सुनिए, बात सुनिए।
यही तो मैं कह रहा हूं ना कि वो अभी हो सकता है लागू हो जाए, लेकिन लॉन्ग टर्म में उसके बैड इफेक्ट्स भी तो नजर आ सकते हैं।
नहीं ना, नहीं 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 रवि जी, एक बात समझ लीजिए आप, आप थोड़ा सा इसके इकोनॉमिक्स को समझ लीजिए। तब आपका एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंडिचर टोटल बजट के सत्तर अस्सी फीसदी तक गया था। उसके बाद में F R B M act लागू करने के बाद में ज्यादा से ज्यादा खर्चा जो है वो डेवलपमेंटल प्रोजेक्ट्स पे हुआ है और नॉन प्रोडक्टिव एडमिनिस्ट्रेटिव खर्चा जो है वो कम किया गया है।
ठीक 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 है, समय की कमी है, समय की कमी है, मैं मैं
आज दे सकते हैं इसलिए बात हो रही है। क्यों हो रही है? दो हज़ार चौदह के बाद एक एक मिनट, एक ही दस सेकंड दस सेकंड दस सेकंड के शेप डेवलपमेंट हुआ है। कुछ लोगों को इतना फायदा हुआ है कि छह सौ नौ नंबर से दो नंबर पे आ चुके हैं, लेकिन कुछ लोगों की चौरासी परसेंट लोगों की अगर खरीद क्षमता ही खत्म हो जाएगी तो आपकी तो इकोनॉमी खत्म हो जाएगी। तो इकोनॉमी को रिवाइव करना है तो न्याय योजना जो है वो न्याय योजना मैन्युफैक्चरिंग को, सर्विसेज को, इनकम को, ओवरऑल इकोनॉमी को जंप स्टार्ट देने के लिए।
ठीक है ठीक है ठीक है, मैं इसको लेकर हम लंबी बहसें पहले भी कर चुके हैं। के के जी रिस्पॉन्ड कीजिए और मेरे सवाल के साथ, क्योंकि हम तमाम सवाल कर रहे थे इस बीच, लेकिन एक चीज सामने आ रही थी कि भाई आप जातीय जनगणना या देश में जनगणना क्यों नहीं करा रहे हैं, जिससे पता लगे कौन कौन सी जाति का आदमी कितना अमीर है, कितना गरीब है, कौन सी जाति इतने सालों बाद ऊपर उठ पाई, नहीं उठ पाई। उसके बाद ही तो हम स्कीम बना पाएंगे ना, इंप्लीमेंट कर पाएंगे कि समाज का कौन सा हिस्सा ऊपर उठ गया और कौन सा नीचे रह गया, किसको इन free scheme की जरूरत है।
नहीं, पहले तो मैं स्पष्ट कर दूं कि ये मनमोहन सिंह का स्कीम था ओ पी एस हटाने का, और इसके बाद चिदम्बरम साहब जब वित्त मंत्री थे, चिदम्बरम साहब ने इसे लागू किया था और उनके बहुत अच्छे अच्छे बयान इसको लेकर हैं।
नहीं, N P S scheme, N P S scheme Atal Bihari Vajpayee ji ने लाई है, झूठ मत बोलिए, झूठ मत बोलिए।
तो कम से कम congress के प्रवक्ता इसको करेक्ट कर रहे हैं। अब मैं दूसरी बात आता हूं, आप सुन लीजिए, अब सुन लीजिए, अब सुन लीजिए, मैं मैं दो तीन विषय पर आपको स्पष्टता देता हूं कि भैया रहन दो यार, कहीं नहीं थे उस समय, रोड उस पे थे, आपको पता ही नहीं है मनमोहन सिंह का वो बनाया हुआ प्रोजेक्ट है।
नहीं नहीं, एन पी एस स्कीम जो है वो अटल बिहारी वाजपेयी जी की हमारी नहीं है, आप झूठ। एन पी एस अटल बिहारी वाजपेयी जी की स्कीम थी। जब जब आपने नहीं नहीं जब आपने महंगाई भत्ता पचास प्रतिशत जो महंगाई भत्ता पचास प्रतिशत आपने सैलरी में मिला दिया और
चलो चलो चलो, अब क्या है सच्चाई रघु जी, रघु जी सुन लीजिए,
ठीक है ठीक है अतुल जी, जवाब ले लेते हैं,
एन पी एस लागू किया, ये धोखा किया था आपने।
रघु जी इनको ये
ठीक
क्या बात
बीच में
है, जवाब ले
कर रहे हैं आप?
चिल्लाना है।
लेते हैं, जवाब ले लेते हैं, हाँ ठीक, जवाब दीजिए जल्दी,
नहीं, चिल्लाने वाली क्या बात है?
देखिए बहुत सारे बातें कही गई है, इसलिए मैं समरी में दो तीन बातें कह देता हूं।
आप झूठ बोलोगे तो मैं आपका झूठ सामने ला रहा हूं। मैं दिखाता हूं अभी एन पी एस कब लगा।
ठीक, हाँ जल्दी से,
बहुत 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 सारी बातें कही गई है। देखिए यही छत्तीसगढ़ में अभी आनंद जी ने एक अच्छी विषय उठाया, ये छत्तीसगढ़ में aam aadmi party भूपेश बघेल की गिरफ्तारी की मांग कर रही है। केजरीवाल जाके मांग कर रहे हैं कि शराब घोटाले में जो है बघेल को, भूपेश बघेल को गिरफ्तार किया जाए। अभी उन्होंने कहा कि समाजवादी पार्टी जो है मध्य प्रदेश के अंदर इनकी मुजबानी लड़ाई इस लेवल तक है, कोई किसको चिरकुट नेता बता रहा है, कोई छुटभैया नेता बता रहा है, कोई जो है अखिलेश वखिलेश बोला बोल रहे हैं। तो ये हालात है वास्तव में इनके यहां पर। और एक अभी मैं समाजवादी पार्टी के एक प्रवक्ता को सुन रहा था, बड़ा प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री कर रहे थे। अरे लोहिया जी जाति प्रथा के विरोधी थे और वो बार बार इसे अभिशाप कहते थे लोहिया जी। ये कौन सा समाजवाद आपके यहां आ गया है कि आप जाति प्रथा पर खड़े हो गए? इसीलिए सैफई में डांस कराने वाले और अय्यासी करने वाले लोगों को उत्तर प्रदेश की जनता ने पिछले जो है सात आठ साल से बाहर किया, दो दो चुनाव हरा दिया लोकसभा का।
ठीक है, ठीक है, ठीक है। जनगणना को लेकर आपने जवाब नहीं दिया, bjp जनगणना।
This video is sponsored by V-Guard.